गुड इवनिंग प्यारे बच्चों, मैं हूं आपकी एजुकेटर पूर्णिमा और हम करेंगे worksheet 33। सब्जेक्ट आपका Social Science है, क्लास आपकी सेवेंथ है और ये worksheet है 12 फरवरी की। Devotional path to the divine, ये हम चैप्टर पढ़ रहे थे, है ना। People around us worship God in different way. आप लोगों ने भी देखा होगा कि भगवान को पूजने के लिए लोग डिफरेंट डिफरेंट तरीके अपनाते हैं। कुछ लोग भजन कीर्तन करते हैं, कुछ लोग अंदर ही बैठ के भगवान का नाम लेते हैं, कुछ साइलेंस में करते हैं, ठीक है। तो different philosophers have given different view about bhakti. तो सभी जो अलग अलग फिलोसफर्स थे उन्होंने अपनी अलग अलग व्यू दिए हैं भगवान के लिए। तो शंकरा, जो शंकर है, he was born in Kerala. कहाँ बोर्न हुए थे? केरला में। एट्थ सेंचुरी में बोर्न हुए थे। उन्होंने अद्वैता, अद्वैतावाद की फिलोसफी को एडवोकेट किया था, मतलब उसका समर्थन किया था। Advaita say about the oneness of the individual soul and the supreme God. Advaita का मतलब है एक, मतलब दो नहीं है, अद्वि यानी कि एक ही है। उनका कहना था कि जो भगवान है और जो एक इंडिविजुअल बीइंग हम हैं, हम एक ही हैं, ठीक है, which is the ultimate reality. He taught that Brahma the only ultimate reality was formless and without any attribute, ठीक है, उसका कोई फॉर्म नहीं है, बिना ही एट्रीब्यूट के उसका कोई गुण नहीं है। He consider the world around us to be an illusion और अ माया। उनका मानना था कि जो, जो भी हमारे आसपास जो वर्ल्ड है वो क्या है, एक माया है। And preached renunciation of the world and adoption of the path of a knowledge to understand the true nature of the Brahmana and the attain salvation. वो कहते हैं कि इसीलिए हमें जो वर्ल्ड है उसको त्याग देना चाहिए और हमें उसकी माया से निकल कर हमें ज्ञान को ढूंढने के लिए आगे जाना चाहिए ताकि हम मुक्ति प्राप्त कर सकें। साल्वेशन का मतलब होता है मुक्ति, और आप कह सकते हो अल्टीमेट हैप्पीनेस, ठीक है। अब बात आती है रामानुज की। रामानुज क्या थे? ये केरला में बोर्न हुए थे, तो ये बोर्न हुए थे तमिलनाडु में। ये नाइन्थ सेंचुरी में थे और ये इलेवेंथ सेंचुरी में थे, ठीक है। इनका था विशिष्ट अद्वैतवाद, ठीक है, विशिष्ट अद्वैतवाद। तो यहाँ पे देखिए, according to the doctrine of Vishisht Advaita, विशिष्ट अद्वैतवाद के according qualified oneness, the soul even when united with the supreme God remain distinct. वो कहता है कि बेशक से जब जो एक आत्मा होती है, बेशक से वो भगवान से मिल जाए जाके, लेकिन फिर भी उसका एक अपना एग्जिस्टेंस रहता है। He was deeply influenced by the Alvaras. अब आप मुझे कमेंट के ब-, करके बताएंगे कि अलवराज किसकी पूजा करते थे, शिव भगवान की या विष्णु भगवान की, ठीक है। तो जो ये रामानुज थे ये अलवराज से काफ़ी इन्फ्लुएंस थे।
According to him the best means of attaining salvation was through the intense devotion to Vishnu. उनका, उनके अकॉर्डिंग था कि हमारा अगर बहुत ज़्यादा भक्ति है भगवान विष्णु के प्रति तो हमें साल्वेशन मिल जाएगा। Vishnu in his grace helps the devotee to attain the bliss of union with him. तो यहाँ पे देखिए सब अपने अपने अलग व्यू रखते हैं, है ना। Ramanuj doctrines greatly inspired the new stand of bhakti which develop in North India subsequently. तो आगे जाके इसने जो भारत, नॉर्थ भारत में, उत्तर भारत में काफ़ी लोगों को इन्फ्लुएंस किया और आज तक भी उस चीज़ की चलती रहती है पूजा। अब बात आती है बासवनाज वीरशैविज्म। वीरशैविज्म क्या होता है? The connection between Tamil Bhakti movement and temple worship lead to a reaction the best represented in the Veerashaivism. ठीक है, इनिशिएटेड बाय बासवाना एंड जो उनके साथ कंपेनियन थे आलमा, प्रभा एंड आका महादेवी। ठीक है, ये मूवमेंट बिगिन हुआ कर्नाटका में, कब? मिड ट्वेल्थ सेंचुरी में। वीरशैवा जो थे हर ह्यूमन बीइंग की इक्वलिटी में बिलीव करते थे। वो कास्टिज्म और जो ब्राह्मिक, ब्राह्मणिकल आइडिया होते हैं, ब्राह्मण जो मानते हैं कि भाई ब्राह्मण ब्राह्मणिकल आइडियाज़ थे उनको आ, उनके अगेंस्ट थे। ठीक है, they were against the all form of ritual and idol worship. वो मूर्ति पूजा के भी अगेंस्ट थे। Philosophy, the study of idea and belief about the meaning of life is called the philosophy. Life के बारे में जानना और उसके बारे में स्टडी करना ही फिलोसफी है। Philosopher, the term philosopher come from philosophy meaning lover of wisdom. जो ज्ञान का प्यार करता है उसको कहते हैं philosopher. Ritual, religion deeds related to worship, sacrifice etcetera. जो हम रीति रिवाज करते हैं, यज्ञ वगैरह होते हैं, तो उनको रिचुअल बोलते हैं। Try and find out more about the idea of Shankara and Ramanuj. Share your view about bhakti. तो ये आपको खुद ही शेयर करना है भक्ति के बारे में, आपका क्या है, मतलब आप क्या मानते हो भक्ति होती है, भक्ति से ये आप खुद लिखना, ठीक है। इसलिए मैं वैसे तो मोस्ट ऑफ द टाइम एक्टिविटी कराती ही हूँ, अगर पहले मैं चांस दे रही हूँ कि आप खुद लिखो, अदरवाइज़ मैं इवनिंग तक फर्स्ट, फर्स्ट कमेंट में इन दोनों एक्टिविटी का आंसर जो अपने अकॉर्डिंग मुझे लगता है वो मैं लिख दूंगी, ठीक है। लेकिन मैं चाहती हूँ कि आप खुद इस आंसर को कमेंट में लिखो। Try and find out more about Shankara and Ramanuj. Shankara और रामानुज के बारे में तो आप यहीं से लिख देना कि भाई ये इतना सारा ये अद्वैता को मानते थे, ये विशिष्ट अद्वैता को मानते थे, ये केरला में बोर्न थे, ये तमिलनाडु में बोर्न थे, ठीक है। और फिर इन दोनों के बारे में ये आप लिख देंगे, ठीक है। पहली एक्टिविटी का आंसर ये हो जाएगा। Share your view about bhakti. देखो बच्चा क्या होता है आज के टाइम में, कुछ लोग हैं भक्ति को मानते हैं, कुछ लोग भक्ति को नहीं मानते हैं, कुछ कहते हैं भक्ति करने की ज़रूरत ही क्या है, कर्म अच्छे करते रहो, सच्चाई से चलो। तो इसीलिए इसका आंसर आपको खुद लिखना है कि आपके दिमाग में भक्ति क्या है। हो सकता है भगवान को मानते ही ना हो, ज़रूरी तो नहीं ना कि हर इंसान भगवान को माने। तो इसीलिए एक्टिविटी टू आप अपने आप करेंगे और ऐसा कुछ नहीं है कि आपको ऐसा भी आंसर लिखेंगे तो आपकी टीचर को वो एक्सेप्टेबल होगा, बट आप अपना आंसर लिखेंगे, ठीक है। Shankara was an advocate of, Shankar जो थे वो किसके एडवोकेट थे? वो अद्वैता के, ठीक है। आंसर लिखेंगे he was an advocate of Advaita. तो आंसर नंबर वन हो गया। अब चलते हैं टू पे। By whom was Ramanuja influence? Ramanuja किसके द्वारा इन्फ्लुएंस्ड हुए थे? He was deeply influenced by the Alvaras, ठीक है। अलवराज किसकी पूजा करते थे? विष्णु भगवान की। और आप मुझे कमेंट करके बताएंगे अलवरा नंबर में कितने थे, पिछली ही worksheet में हमने किया था अलवराज कितने थे। नेक्स्ट है who were the advocate of Vaishnavism? Vaishnavism के एडवोकेट कौन थे? तो यहाँ से लिखेंगे Basavanna and his companion like Allama Prabhu and Akka Mahadevi were the advocate of Vaishnavism. ये क्वेश्चन मार्क हटा लेना, ये नहीं आएगा, ठीक है। तो अब चलते हैं हम, what are the attitude of Vaishnavism towards caste. Caste को वो मतलब नहीं मानते थे, उनके लिए हर ह्यूमन बीइंग इक्वल था। The Vaishnavism argued strongly for the equality of human being and against the Brahminical idea about the caste and the treatment of a woman. Okay, then next हमारा how Advaita is different from Vishisht Advaita. Different कैसे था? तो यहाँ से लिखेंगे Advaita say about the oneness of the individual soul and the supreme God. ये कहते हैं कि वननेस के विच इज़ अल्टीमेट रियलिटी. ये कहते हैं कि हाँ एक है, लेकिन फिर भी जब भगवान में मिल जाता है विशिष्ट अद्वैता, फिर भी जो एक पर्सन होता है उसकी एक यूनिक आइडेंटिटी बनी रहती है, ठीक है। तो ये थी हमारी आज की worksheet. आई होप आपको अच्छे से समझ में आई होगी। अगर कोई डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आपको मेरे पढ़ाने का तरीका अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, have a nice day, may God bless you.